नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। आज के वीडियो में जानेंगे कि किन हेल्थ कंडीशंस में haldi से परहेज करना चाहिए। haldi एक सेहतमंद नेचुरल इंग्रेडिएंट है जिसके कम Side Effects होने की वजह से इसे कई दवाइयों का एक अच्छा अल्टरनेटिव माना जाता है। लेकिन कुछ ऐसे रेयर केसेस भी हैं जहां haldi का सेवन सेहत पर उल्टा असर डाल सकता है अगर इसे कुछ पर्टिकुलर ड्रग्स के साथ या अधिक मात्रा में लिया जाए। कई स्टडीज़ haldi के हेल्थ Benefits को प्रूव करती हैं और इसका इस्तेमाल सिर्फ खाने में मसाले की तरह ही नहीं बल्कि दवाई की तरह भी किया जाता है। haldi की ज़्यादातर प्रॉपर्टीज़ इसमें पाए जाने वाले कंपाउंड कर्क्यूमिन की देन है, जो कि एक पावरफुल एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट और एंटीऑक्सीडेंट है। haldi को काफ़ी लोग अपनी दवाइयों के साथ या उनके ऑल्टरनेटिव की तरह भी लेते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि वो फार्मास्यूटिकल्स के Side Effects और कॉम्प्लिकेशन से बचना चाहते हैं। हालांकि ध्यान रखें कि haldi अगर कुछ स्पेसिफिक ड्रग्स के साथ ली जाए तो एक खतरनाक कॉम्बिनेशन बना सकती है और कई Side Effects भी कर सकती है। haldi की एंटी थ्रोम्बोटिक प्रॉपर्टी जो ब्लड क्लॉट्स कम करती है, खून पतला करने वाली दवाइयों जैसे एस्पिरिन और वॉरफरिन के साथ शरीर को नुकसान कर सकती है। डायबिटीज़ की दवाइयाँ जो ब्लड शुगर कम करने के लिए जिम्मेदार होती हैं को अगर haldi के कॉम्बिनेशन में लिया जाए तो कई Side Effects जैसे कमज़ोर नज़र, चक्कर आना, एंजाइटी, इम्पेयर्ड कॉग्निटिव फंक्शन और शेकीनेस से दो चार होना पड़ सकता है। haldi एलर्जिक रिएक्शन भी बढ़ा सकती है जिनमें रैशेस और सांस लेने में तकलीफ शामिल हैं। इसके अलावा haldi को उन ड्रग्स के साथ भी नहीं लेना चाहिए जो स्टमक एसिड को कम करते हैं, क्योंकि haldi इसके उलट फंक्शन करती है और इसके Side Effects मितली, पेट दर्द, पेट फूलना और फूड पाइप डैमेज की तरह भी सामने आ सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।